बात करें सोयबीन की तो सोयबीन में भी किसानों के साथ ही ऐसा ही होता हूँ नजर आया था सोयबीन की जब भवाई हो थी जून जुलाई के समय उस समय सोयबीन की जब भावते जादा देखने को मिलेता वायता बजार के अंदर 10,000 के पार आंगड़ा सोहेवीन का पार हो गया था क्योंकि उस समय सोहेवीन के बीजों की किल्लत थी सोहेवीन की बीजों की किल्लत थी और काला बजार भी सोहेवीन के बीजों की देखने को मिली थी जिसकी वज़ा से सोयवीन के जो दाम ते वाइदा बाजार में उचलते भी नज़र आये थे और उस समय मौनसून की गतीवीदियां इतनी देखने को नहीं मिली थी जिसकी वज़ा से ये आकलन निकाले गया था ये आकले निकल के सामने आये थे कि सोयवीन की जो बुवाई है पिछले साल की मुकावले चालू साल में चालू सीजर में कम देखने को मिलेगी जिसकी वज़ा से सोयवीन के दाम एकदम सो उचलते भी नज़र आये और उस समय किसान के पास सोयवीन का स्टॉक नहीं था और अगर किसी के पास हो अभी तो वो भी थोड़ा बहुती होगा क्योंकि जो सोयवीन थी वो भारी बारिश की वज़ा से लगातार निरंतर खराब ही होती भी नज़र आ रही थी और किसान के पास जो माल था वो बुवाई के लिए वो भी बोने लाइक नहीं था तो किसानों ने महेंगे दाम पर बीच खरीद कर बुवाई करी कि इसी चक्तर में की चलो उन्हें अच्छे दाम मिल जाएंगे लेकिन जैसे जैसे वाइदा बजार में तेजी आती गई सोयवीन के दाम तेज होते गए ये भी जो ख़ादे तेल के दाम ते उस समय वो भी तेज हो रएते ते मील उसके आयात को मन्जूरी दी गई उसका आयात होने लग गया जिसकी वज़ा से सोयवीन का जो दाम है वो घडिया और अब खादर तेल उपर कस्टम ड्यूटी घटा दी गई और स्टॉक लिमिट लगा दी गई है जिसकी वज़ा से सोयवीन के जो प्राइसे हैं वो लगातार अब घटते ही नजर आ रहे हैं लेकिन जिस हिसाब से अब मौनसुन की गतिवीदिया बीच में देखने को मिली थी किसानों को काफी जादा नुकसान भी हुआ है सोयवीन की फसले बड़े पैमाने पर खराब भी होती ही नजर आई है अगर किसानों को ये बताया जाए कि सोयवीन के आखड़े जादा है उतपादन के जादा रह सकता है उतपादन का आखड़ा तो किसान इस चीज़ को नहीं मानेंगे क्योंकि किसानों को पता है कि उनके खेतों में सोयवीन की जो फसले हैं कितनी खराब हुई है तो जो आखड़े दिये जा रहे हैं वो ground reports के कम और जो पहले के आखड़े थे और मौसम की गतिवीदियां उनको देखकर जादा दिये जा रहे हैं तो ground reporting इस समय सोयवीन के आखड़ों की नहीं की जा रही है वो सिर्फ और सिर्फ किसानों को ही पता है कि उनकी फसल कितनी खराब हुई है और अगर उत्पादन जादा होने के आखड़े नजर भी आते हैं तो मौसम की वज़ा से भारी बारिश की वज़ा से बार के चलते हैं सोयवीन की फसले इतनी खराब हुई है कि जो उत्पादन उस पर भी कहीन के इंपक्ट पढ़ता हो नजर आएगा अगर कोई कहा देता है कि सोयवीन का उत्पादन पिछले सार के मुकाबले जादा रह सकता है जादा होगा मान लिया लेकिन किसानों को भी पता है कि उनकी फसले कितनी खराब हुई है तो सोयवीन की जो कीमते हैं आने वाले दिनों में वो बढ़ने के चांसे पूरे-पूरे हैं तो किसानों को सतर खोने की जरूरत है कि अफवा के चलते जादा उत्पादन आखड़ों के चलते अपनी सोयवीन मंदी में न बेज दे थोड़ा सा समाल के भी रखे क्योंकि धीरे धीरे अब जैसे सोयविन कर जो स्टॉक है य 되어 कम ही है और हाला कि मंट्यों में सोयविन की आवके हो रही है लगाता हो रही है लेकिन सर्धिया है तो कीमते थेजी रहने का अनुमान है क्योंकि खपत के आंकड़े नहीं है आपको बता दें कि सोयवीन की खपत भी बड़ी है अगर उत्पादन जादा रह सकता है ऐसे आंकड़े आए हैं तो खपत भी इस बार जादा होई है तो सोयवीन की कीमते अभी आगे चलके तेजी रहने का अनुमार है इसके लिए हमने एस्टोमरनी गुरू करनल अजे का सोयवीन पर इंटर्वीव भी अपने वेबसाइट पर अपलोड किया है आप वो भी जाके देख सकते हैं और कल को हमने सरसोक के उपर भी एक इंटरव्यू अप्लोड किया था अपनी यूट्यूब चैनल पर आप वो भी जाके देख सकते हैं। दोनों के ये अंदर मंदी तेजी की पूरी रिपोर्ट बताई गई है कि सरसोक का भविष्य कैसर आएगा, सुवेविन का भविष्य कैसर आएगा। आप वो भी जाके आगे देख सकते हैं।